ना, हम तो चाहते हैं रिजर्वेशन खत्म हो जाए, प्रत्येक दलित को सौ सौ बीघा जमीन दे दो, एक एक दो दो पेट्रोल पंप दे दो, एक एक दो एजेंसी दे दो। यदि आप अपनी सरकार बना लोगे तो सरकार में इतनी ताकत है कि इस तरह के जितने भी अपराध होते हैं वो सब बंद हो जाएंगे। लोगों को डर का माहौल बनाते हैं कि एक दलित को मारोगे तो दस दलित अपना आप डर जाएंगे। गवर्नमेंट जो हमारी हैं वो चाहती हैं कि लोग अनपढ़ रहें, शिक्षित ना हों, कि शिक्षित यदि लोग हो जाएंगे तो सवाल करेंगे कि इस तरह से जैसे आप सवाल कर रहे हैं, जैसे मैं जवाब दे रहा हूँ, क्योंकि आप और हम शिक्षित हैं, हमें दुख है। इंसान वही है जो किसी के दुख से दुखी होता है, समझो वो इंसानियत है, और यदि किसी के दुख से दुखी नहीं होता है तो वो इंसानियत नहीं है, वो इंसान नहीं है, ये समझ लीजिए, वो पत्थर दिल है। तो इसलिए साथियों, जो आपने अभी बात पूछी है कि भाई मूछें रखाने के ऊपर किसी का मर्डर हो जाना, तो ये मानसिकता झलकाती है कि उनकी मानसिकता बढ़िया नहीं है, वो अच्छी मानसिकता के लोग नहीं हैं। आज भी उनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये चलता है कि जो हिंदू मानसिकता है, मनुवादी मानसिकता है, उस व्यवस्था को बनाए रखने के लिए ये कोशिश करते हैं कि हम एक इंसान को ऐसे मारेंगे, एक मूछ रखने वाले को मारेंगे तो शायद और आगे कोई मूछ नहीं रखेगा, वो डर जाएगा, तो वो डर का माहौल पैदा करते हैं।
सर ये कोई एक आध आदमी का काम नहीं है, पूरे पूरे गांव खड़े हो जाते हैं, दलितों की बारात नहीं निकलने देते हैं, घोड़ी पे नहीं चढ़ने देते हैं सर।
वो बिल्कुल सही है। एक्चुअली में क्या है कि जब आईपीसी बनी सन 1860 में लॉर्ड मैकाले ने देश आज़ाद होने से, होने से पहले आईपीसी बनाई, इंडियन पीनल कोड। उसमें section 76 to section 106 general exception में उसमें सीधा सीधा कहा गया प्राइवेट डिफेंस। यदि इस तरह की कोई घटना आपके साथ में घटता है तो आप उसकी मृत्युकारी तक भी कर सकते हैं। जब तक हम लोगों के अंदर ये भावना ना बैठाएंगे या उन्हें नहीं बताएंगे कि आप अपने प्राइवेट डिफेंस में किसी आदमी की हत्या तक भी कर सकते हैं, उसे काफ़ी हद तक चोट पहुंचा सकते हैं, जब तक नहीं मारोगे तब तक तुम्हारे साथ ऐसा ही होता रहेगा।
अरे तो सर हिंसा हो गई ना।
हिंसा नहीं है, वो हिंसा नहीं है, किसी इंसान को हिंसा नहीं है मारने की। यदि कल को किसी पुलिस वाले पे कोई मारने लगेगा तो राइट टू डिफेंस में वो गोली मार देगा, इसलिए तो पिस्टल दी हुई है। तो इसलिए तुम्हारे पास लठ है। आप गांव में तो बहुत सारे हथियार होते हैं, दराती है, खुरपे हैं, फावड़े हैं, कुदाल हैं, एक में आदमी ख़त्म हो सकता है। तो जब तक आप उससे बदला नहीं लोगे तब तक ऐसे ही चलते रहेंगे। मैं ये कहूँगा जिसके बेटे को मारा गया है, कोर्ट कानून कचहरी समझ, जस्टिस डिले जस्टिस डिनाइड। हमारे देश के अंदर कानून इस तरह से है कि पहले आप सेशन कोर्ट में जाओगे, फिर हाई कोर्ट में जाओगे, फिर supreme court में जाओगे, उसी में काफ़ी लंबा समय हो जाएगा। मैं ये कहूँगा कि यदि उसे लगता है कि इन लोगों ने किसी आदमी को मारा है तो प्राइवेट डिफेंस के अंदर उसको कानून हाथ में नहीं, तो कानून तो हाथ में ले सकता है कि आम आदमी मार सकता है, वो तो उसका बेटा मरा है। यदि कोई अनजान आदमी है और वो मेरे सामने किसी को मार रहा है तो मैं उसे अरेस्ट भी कर सकता हूँ, कानून है, मैं उसे अरेस्ट कर सकता हूँ और उसे मैं मार भी सकता हूँ।
ये कानून कहता है। एक अनजान आदमी भी, जानकार नहीं, बिल्कुल अनजान आदमी भी, यदि तुम यहाँ मुझे इस समय आ, मेरा इंटरव्यू ले रहे हो और कोई अचानक आदमी तुम पर अटैक कर देता है तो मैं तुम्हारी रक्षा के लिए उसे अरेस्ट कर सकता हूँ और जहाँ तक पहुँचाने की है चोट पहुँचा सकता हूँ। और यदि आपने आपके ऊपर इस तरह का अटैक किया कि जान से मर सकते हैं आप, तो मैं उसे जान से मार सकता हूँ। ये आईपीसी कहती है।
और वकील साहब, मोदी साहब ने कहा था 2016 में कि मेरे दलित भाइयों को सूट मत करो, चाहे मुझे सूट कर लो। क्योंकि गुजरात में बड़ा मामला हुआ था, दलितों को जो खुलेआम करके गाड़ी से बांध करके पीटा गया था, उसके बावजूद देश में ये स्थितियां नहीं बदली हैं और हमले लगातार होते जा रहे हैं।
वो सारा वोट लेने का स्टंट है। मैं यही कहूँगा कि केवल वोट वोट को लेने के लिए, अपनी व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, उनके फेवर में प्रधानमंत्री देश के इतने बड़े नेता इस बात को कह रहे हैं कि भाई उन्हें मत मारो, मुझे मारो तो कल को फिर तुम्हें भी मारेंगे। भाई इसका मतलब क्या होता है कि इसका मतलब हमारे देश का प्रधानमंत्री कमज़ोर है। कमज़ोर प्रधानमंत्री को वोट क्यों दी जाए, क्यों उसे बार बार लेके आ रहे हैं जो जो इस व्यवस्था को बनाए रखने के लिए इस तरह का स्टेटमेंट दे रहा है। बल्कि उन्हें सज़ा देनी चाहिए। पुलिस तुम्हारे हाथ में, कानून तुम्हारे हाथ में, सब कुछ तुम्हारे हाथ में होते हुए, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं डर रहे हैं कि भाई मुझे मारो, भाई तुम्हें क्यों मारा है, जिन्होंने मारा उसी को मारेंगे ना।
सर, कुछ लोग कहते हैं कि देश में अब जातिवाद नहीं है, रिजर्वेशन खत्म कर दिया जाए और जो अधिकार दिए गए हैं वापस ले लिया जाए दलितों से।
ना हम तो चाहते हैं रिजर्वेशन खत्म हो जाए। भाई आप प्रत्येक दलित को सौ सौ बीघा जमीन दे दो, एक एक दो दो पेट्रोल पंप दे दो, एक एक दो एजेंसी दे दो, समझ रहे हो ना। तो उनको आय के जो साधन, जो मात्र पंद्रह परसेंट लोगों ने देश की पूरी संपत्ति, जो आय के साधन है, इनकम के साधन है, रिसोर्सेज है, उन पर अपना कब्जा कर रखा है। हम तो चाह रहे हैं उनका बंटवारा हो और रिजर्वेशन को खत्म करो, समझ रहे हो ना। मानो आई मानो हाई कोर्ट में साठ पद हैं जस्टिसों के, तो उसमें हमारे उसके हिसाब से हमारा प्रतिनिधित्व होना चाहिए। हमारे वकील बहुत घूम रहे हैं, उन्हें जज बनाया जाए। कोई एग्जाम नहीं होता आई हाई कोर्ट और supreme court में जज बनने के लिए, है।
कॉलेज सिस्टम से जाता है, कॉलेज
कॉलेजियम सिस्टम में हमारे एस को लो, हम रिजर्वेशन खत्म करना चाहते हैं। हमें सब जगह हमारे हमारे जो हिस्सेदारी होनी चाहिए, रिजर्वेशन खत्म हो जाएगा, क्या परेशानी है।
सर, देश को आज़ाद हुए सात दशक से ज़्यादा हो गए हैं, घोड़ी पर नहीं चढ़ सकते हैं, वो खुले में शौचालय भी नहीं जा सकते हैं। मध्य प्रदेश में घटना आ गई थी, बाल नहीं कटवा सकते हैं पब्लिक पैलेस पर। आखिर ये किस किस हाल में जी रहे हैं? क्या तालिबानी सिस्टम आ गया यहाँ भी?
नहीं, तालिबानी सिस्टम नहीं है। भारत एक बहुत बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र देश है। इसमें वोट और परसेंटेज के ऊपर डिसाइड होता है। हमारे जो दलित हैं वो भटके हुए हैं। यदि आप अपनी सरकार बना लोगे तो सरकार में इतनी ताकत है कि इस तरह के जितने भी अपराध होते हैं वो सब बंद हो जाएंगे। हमारे लोग बार बार मिसगाइड हो जाते हैं, कभी BJP को वोट देते हैं, कभी CONGRESS को वोट देते हैं, कभी समाजवादी को देते हैं, कभी आम आदमी पार्टी को देते हैं। अपनी पार्टी के लिए वोट क्यों नहीं देना चाहते?
क्या लोकतंत्र नहीं है दलितों के लिए देश में?
बिल्कुल है लोकतंत्र, लेकिन लोकतंत्र उसके लिए है जिसकी सरकार है। सरकार के ऊपर डिपेंड करता है ना लोकतंत्र को बहाल करना, कानून व्यवस्था को बनाए रखना। तो सरकार तो उन लोगों की है जो अत्याचार कर रहे हैं लोगों पे, सरकार उनकी है।
फिर कैसा कह सकते हैं आप?
ये सर ऐसे मामले रुकेंगे कैसे? क्या क्या आपके पास ऐसे फैक्टर हैं जो जिनको यूज़ करके मामले रोके जा सकते हैं?
हाँ बिल्कुल रोके जा सकते हैं। सबसे पहले हमें एजुकेटेड होना चाहिए। बाबा साहब के तीन सिद्धांत थे कि पहले शिक्षित बनो, सबसे पहले शिक्षित बनो। हमारा जो ज़्यादा से ज़्यादा तबका है वो शिक्षित नहीं हो रहा है। मैं कह रहा हूँ कि 90% लोग तो दसवीं से नीचे ही छोड़ देते हैं पढ़ना, मात्र zero point something higher education में जा रहे हैं। पहले बाबा साहब ने जो तीन वो बताए थे, हम बाबा साहब को नहीं पढ़ पा रहे हैं, बाबा साहब के बताए हुए रास्ते पर नहीं चल पा रहे हैं। बाबा साहब ने कहा था कि आप शिक्षित बनो, शिक्षित बनने के बाद आप पुलिस में जाओगे, आप वकील बनोगे, आप जज बनोगे, तो क्या अत्याचार सह पाएंगे आप? बिल्कुल नहीं सह पाएंगे।
लेकिन जो जो अपराध करने वाले लोग हैं जाति के आधार पर, वो तो शिक्षित हैं काफ़ी। बाबा साहब के साथ में भी आज भी जातिवाद होता है, उनकी मूर्ति तोड़ दी जाती है, बहन मायावती की जो मूर्ति तोड़ दी जाती है, और जो विदेश लोग गए हैं हमारे वहाँ तो पढ़े लिखे लोग जाते हैं ना, वहाँ भी जातिवाद उनको झेलना पड़ रहा है।
वो जलन है, बिल्कुल बिल्कुल जातिवाद की जलन मानसिकता ऐसी है वो कभी नहीं जाती। एक लंबे समय से किसी किसी तबके को दबाया जा रहा है और वो जब अपनी मेहनत के बल पर ऊपर आ रहा है तो इन्हें जलन होती है कि ये छोटी जाति के लोग जो कहते हैं कि दलित हैं दलित हैं, ये ऊपर क्यों आए, तो इसलिए इन्हें जलन होती है। और उस जलन को कहीं ना कहीं उनके दिमाग में इतने गुस्सा रहता है तो लोगों को मार देते हैं। कोई ना कोई तो बहाना चाहिए ना दिखाने के लिए, तो लोगों को डर का माहौल बनाते हैं कि एक दलित को मारोगे तो दस दलित अपना आप डर जाएंगे। यदि मैं एक घटना बताऊं आपको, एक वकील साहब थे जो प्रैक्टिस करते थे तुम्हारे haryana में, फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट में, फरीदाबाद ज़िले में, और बहुत ही ताकतवर और स्ट्रांग वकील साहब थे वो।
सर दलित काफी
दो या तीन साल हुए थे उन्हें वकील बने हुए। तो वो अपनी जिम भी चलाते थे साथ साथ। जब वो शाम को अपने घर गए, अपने बल्लभगढ़ के पास में गांव था उनका, गांव है, जब वो वहाँ गए तो देखा कि छः सात ठाकुरों ने उनके मम्मी पापा चाची चाचा को इतना मार रहे थे बहुत ज़्यादा। उन्होंने क्या करा, वो वो नॉलेज जानते थे, कानून को जानते थे कि भाई ये मैं private to defence, private defence के उसमें उन्हें मार सकता हूँ। वो अंदर घर में गए, तलवार निकाल के पांच ठाकुरों को वहीं को ही मार दिया तुरंत। चार ठाकुरों की आत्मा बाहर निकाल दी और एक हॉस्पिटल में मरा था जो आज भी है। उन वकील साहब को लाइफ इम्प्रिजनमेंट हुआ था और आज वो आजीवन कारावास काट रहे हैं। कोई बात नहीं, उन्होंने पांच मारे, लेकिन उन्होंने अपने डिफेंस में मारे उन्हें, क्योंकि उनके मम्मी पापा और चाची चाचा को मार रहे थे इसलिए। तो उन्होंने आज तक उसके बाद उस गांव में कोई इस तरह घटना नहीं, आसपास भी कोई घटना नहीं घटी, क्योंकि एक पढ़े लिखे बंदे ने, एक एडवोकेट ने पांच ठाकुरों को सरेआम मारा था। तो वो जानता था कि मुझे राइट टू, मुझे डिफेंस है, तभी उन्हें फांसी नहीं हुई, आजीवन कारावास हुआ, कोई बात नहीं, लेकिन आ जाएंगे इस तरह के। मैं ये कहूँगा, मैं संदेश देना चाहूँगा आपके माध्यम से, यदि किसी पर इस तरह का कोई अत्याचार हो रहा है, आईपीसी में लॉर्ड मैकाले ने दे रखा है कि आप अपने डिफेंस में किसी को मार सकते हैं। तो मैं साथियों यही कहूँगा, इस तरह की घटनाओं को कम करने के लिए आप ये बिल्कुल यूज करें।
हम्म, लेकिन सर बहुत सारे जो आयोग बने हुए हैं, जैसे एस सी एस टी आयोग है, पिछड़ा वर्ग आयोग है, ये कुछ हेल्प नहीं करते क्या?
सर वो क्या है कि वो आराम से बैठ के चाय पीते हैं, वो कुछ नहीं करते। हम भी काफ़ी बार गए हुए हैं, S C S T act में मुकदमा दर्ज कराने के लिए वहाँ जाना पड़ता है, सब कुछ करते हैं, लेकिन वो प्रेशर में है, कहीं ना कहीं सरकार के प्रेशर में, क्योंकि जो मौजूदा सरकार होती है उसी का चुनिंदा आदमी होता है वो चेयरमैन, जो मनु, तो वो उसी का आदमी होता है। तो इसी इस तरह से वहाँ से भी कोई ज़्यादा खास, क्योंकि जितने भी कमीशन होते हैं, आपको मैं पत्रकार साहब महोदय बताऊँ, जितने कमीशन होते हैं उन कमीशनों को दंड देने की पावर नहीं होती है, इसलिए वो कामयाब नहीं है।
हम्म। सर एक खबरें बहुत आती हैं आजकल कि जो दलित एक्ट के जो एफआईआर होती हैं वो झूठी होती हैं, पैसा ले लेते हैं उनमें लोग समझौता कर लेते हैं, घटना होती नहीं है।
हाँ, ऐसा नहीं है, बिल्कुल गलत बात है। वो झूठी नहीं होती, वो सच होती हैं।
हाँ।
बशर्ते कि कानून ये है कि यदि कोई F I R S C S T act में होती है तो गवर्नमेंट की तरफ से उसे कुछ पैसा मिलता है, क्लेम मिलता है, तीन लाख चार लाख, मर्डर हो जाता है दस पंद्रह लाख तक भी मिल जाते हैं। तो उन पैसों को लेने के लिए इन्होंने मिसगाइड किया है कि लोग पैसे ले ले, गवर्नमेंट देती है पैसा, तो कौन देता है पैसा, समझ रहे हैं ना। तो इसलिए वो कानून है, कानून के हिसाब से काम चलता है।
मतलब घटना सच्ची होती है वो।
सच्ची घटना होती है, हंड्रेड परसेंट सच्ची होती है। कोई आदमी क्यों चाहेगा इस तरह की।